कमजोर है आपके बच्चे की यादाश्ट तो ऐसे बढ़ाएं आपके लिए हैं ये 5 टिप्स बच्चों को कुछ सिखाने के लिए ज़रूरी है कि उनकी यादाश्ट अच्छी हो अगर उनकी यादाश्ट कमजोर होगी तो फिर वो नएई चीज़ें नहीं सिख पाएंगे या फिर देर से सीखेंगे यादाश्ट कमजोर होने से पढ़ाई पर भी आसर पड़ेगा इसलिए जरूरी है कि बच्चों की यादाश्ट बढ़ाने के लिए कुछ उपाई किये जाएं तो आएए ये जानते हैं वो कौन से तरीकिये हैं जिनसे बच्चों की यादाश्ट को बढ़ाया जा सकता है उन से बात करें बच्चों से बहुत सारी बात करें और पूछें कि उसके स्कूल में क्या क्या हुआ या फिर उसके दोस्तों का क्या नाम है अगर आप कभी बाहर घुमने जाएं तो घर आकर उस जगए के बारे पूछें ऐसे में आपका बच्चा पिछली बातों को याद करेगा और उन बातों के बारे में कुछ ना कुछ कहानियां बनाएगा और उसके दिमाग को सक्रिय रखने में मदद मिलेगी मन में चित्र गढ़ने को कहें किसी भी पार्ट को याद करने में अगर आपके बच्चे को दिक्कत हो रही है तो उसे बताए कि जब भी कोई पार्ट को पढ़ें तो उसके बारे में मन में चित्र को सोचें ऐसा करने से आपके बच्चे को वो पाठ याद रहेगा और जल्दी नहीं भूलेगा बच्चे को कहें कि आपको पढ़ाए अपने बच्चे को कहें कि वो आपको छोटी छोटी बातें सिखाएं जैसे जो ढटाना या फिर किसी अन्य विशे का कोई पाठ जो वो चाहे पढ़ाए ऐसा करते समय ध्यान रखें कि वो उची आवाज में बोले इन आद्तों से निश्चा यही आपके बच्चे की यादाश्ट पढ़ेगी और आपका बच्चा पढ़ाई में अवल रहेगा रंगों के माद्यम से पढ़ाएं बच्चों को जो भी कुछ पढ़ाएं उसे अलग-अलग रंगों से अंडरलाइन कर दें इस तरह से आपका बच्चा रंगों के माद्यम से पढ़ाई को याद रखेगा झाल बच्चा रंगों के माद्यम से इस पढ़ाएं जस तरह से वाल रंगों के मादाएं लिएका रंगों के जबच्चा रंगों के शुछ रखेगा